हिमाचल प्रदेश काॅरपोरेट सेक्टर सेवानिवृत्त कर्मचारी लंबे समय से पेंशन की मांग कर रहे हैं। बीती सरकार में उनकी ये मांग पूरी नहीं हो पाई, लेकिन कर्मचारियों को इस सरकार से काफ़ी उम्मीद है। काॅरपोरेट सेक्टर सेवानिवृत्त कर्मचारी समन्वय समिति के अध्यक्ष ने कहा कि पूर्व की बीजेपी सरकार में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने उन्हें बेवकूफ़ बनाकर रखा। वे बार बार अपनी मांग को लेकर उनके समक्ष गए, लेकिन उन्हें अनसुना किया गया, जिसका उन्हें चुनाव में खामियाजा भुगतना पड़ा है। 27 अक्टूबर 1999 को भाजपा सरकार द्वारा निगमों पेंशन की अधिसूचना जारी की थी, लेकिन 2004 में कांग्रेस की सरकार ने आते ही पेंशन की अधिसूचना को रद्द कर दिया, जिसके चलते कॉरपोरेट सेक्टर के कर्मचारियों को पेंशन का लाभ नहीं मिल पाया। 1999 से 2004 में सेवानिवृत्त हुए कर्मचारियों को पेंशन का लाभ मिल रहा है, लेकिन 2004 के बाद सेवानिवृत्त हुए 6,730 कॉरपोरेट के सेवानिवृत्त कर्मचारियों को पेंशन नहीं मिल रही है। उनके पदाधिकारी वर्तमान मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से भी मिले हैं, लेकिन उन्हें डेढ़ महीने बाद मिलने के लिए कहा गया है। उन्हें तुरंत वार्ता के लिए बुलाया जाना चाहिए। वे हर प्रकार से सरकार को सहयोग करने के लिए तैयार हैं। जल्द उनकी समिति बैठक करेगी, जिसमें आगामी रणनीति बनाई जाएगी।
टोटल लोग जो है छः हज़ार सात सौ तीस लोग हैं। इस मामले को हमने बार बार पूर्व मुख्यमंत्री के पास उठाते रहे पूरे पाँच साल तक, लेकिन पूरे पाँच साल तक पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी ने हमारे को बेवकूफ़ रखा बनाया हुआ, झूठ बोलते रहे और यहाँ तक भी पता चला हमारे को कि बात के कैबिनेट मंत्री को ये कहा गया कि पेंशन का मुद्दा कैबिनेट में नहीं डिस्कस करना है। हमें बड़ा खेद है कि मुख्यमंत्री हमारे को बाहर कुछ बोलते रहे, अंदर कुछ बोलते रहे। लास्ट में भी जब हम उनसे मिले तब भी उनको हमने आग्रह, मैंने आग्रह किया था कि मुख्यमंत्री जी 6730 लोगों का मामला है, आपने इन्फॉर्मेशन आरपीएफसी से, रीजनल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर से मंगाई है, वो आठ सौ अठवंजा करोड़ रुपया वहाँ से ट्रांसफ़र होना है जिस पर हमने, हमें पेंशन मिलनी है। वो लगभग अगले नेक्स्ट दो तीन साल के लिए सफिशेंट होगा और आपको जेब से कुछ भी नहीं देना पड़ेगा। लेकिन जयराम जी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने इतना भी जहमत नहीं उठाई, जितनी बारी गए उतने हमारे प्रतिनिधि को उन्होंने बेइज्जती की। लास्ट में भी जब हमने उनको कहा कि आप इसको कर जाएंगे तो आप रिपीट कर जाएंगे, कर्मचारी हिमाचल जो है कर्मचारी बहुल क्षेत्र है और कर्मचारी आपसे बहुत नाराज़ है, उन्होंने नहीं सुनी बात। उन्होंने इतना तक कहा हमें कि दो परसेंट एम्प्लॉयज़ है, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अब आपको पता ही है कि zero point zero nine percent तो गिन रहे हैं कि हम हारे हैं, ये उनको सबक है। उनको याद रखना चाहिए कि हिमाचल का कर्मचारी जो है वो जो डिसीजन लेता है उस पर इम्प्लीमेंट करता है, जिस सरकार को चाहे उसको हटा सकता है, जिसको चाहे बना सकता है। इन्होंने ये कहा कि दो परसेंट कर्मचारी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, इन्होंने अपनी गणना की।
दिक्कत ये है कि पॉजिटिव सोच हो तो छः हज़ार सात सौ तीस लोग कुछ भी नहीं है। हम, हमारा, हमने तो गवर्नमेंट से पैसा लेना ही नहीं है गवर्नमेंट से। आठ सौ अठवंजा करोड़ रुपया जो आरपीएफ से अभी हमने नवंबर में जो फिगर मांगी थी, फाइनेंस डिपार्टमेंट चिट्ठी लिखी थी उनको, उस पर आठ सौ अठवंजा करोड़ रुपया ट्रांसफ़र होना था और हम लोगों को छः हज़ार सात सौ तीस लोगों को पेंशन मिलनी थी। इस लोग हैं जो गवर्नमेंट की फिगर है, उसके अनुसार मैंने आपको डिटेल बता दी, उसमें 700 के आसपास पेंशन मिल रही है। जो नड़िनवे में जो नोटिफिकेशन मैंने करवाई थी, पेंशन मैंने करवाई थी, उसके बाद पाँच छः सौ छः सात सौ के आसपास है जो अभी जॉब में है, और छः सौ सात सौ के आसपास जो है वो अभी हमारे बीच में नहीं रहे हैं। तो बोलने का मतलब है कि यदि सरकार पेंशन हमारे को देगी, हम अपने पैसे पेंशन मांग रहे हैं, हम सरकार से कुछ नहीं लेंगे। आठ सौ अठवंजा करोड़ रुपया हमारी फिगर नहीं है। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने आरपीएफसी शिमला को लिखा था कि आप डिटेल दें कि पैसा कितना है वहाँ पर, तो उसमें आठ सौ अठवंजा करोड़ रुपया हमारा वहाँ पड़ा हुआ है। वो कॉर्पस फंड बनेगा, कॉर्पस फंड बनेगा, उसमें जाएगा। हमारा सरकार से, वर्तमान मुख्यमंत्री से आग्रह ये भी है कि corpus fund government as per government होगी हमारी पेंशन, जो पेंशन मिल रही है वो एज पर गवर्नमेंट होगी, उसमें कोई भी लाग लपेट नहीं होगा, जैसे औरों को मिल रही है उसी के आधार पर हमको मिलनी चाहिए। 600 के आसपास कर्मचारी हमारे बीच में नहीं है जो स्वर्ग सुधार चुके हैं, और कोई छः सात सौ के आसपास जब भी जॉब में है, उनका पैसा उस फंड में जा रहा है और वो बढ़ ही रहा है, डबल हो रहा है। अभी तक वर्तमान सरकार के पास कुछ हमारे नुमाइंदे गए थे, कुछ डिस्ट्रिक्ट शिमला के कुछ लोग गए थे, माननीय मुख्यमंत्री से मिले थे, उनसे उन्होंने कहा कि डेढ़ महीने बाद मेरे से बात करें। माननीय मुख्यमंत्री जी, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप कुर्सी पर बैठे हैं, उसके लिए आपको मुबारकबाद। काॅरपोरेट सेक्टर retiree coordination committee आपको फुल सहयोग करेगी, जिस जहां भी आपकी जरूरत पड़ेगी हम सहयोग करेंगे। लेकिन डेढ़ महीने हमारा कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि सत्तर परसेंट लोग जो है वो सत्तर और पचहत्तर साल से ऊपर के हैं और हर साल दो और तीन, पाँच और छः के बीच में एवरेज है जो जिनकी डेथ हो रही है। हमारे से तुरंत वार्ता की जाए, जैसा कि आपने विधानसभा में कहा था, आपके शब्द हैं, क्लर्क को दूंगा, सुप्रिटेंडेंट को दूंगा, सभी बोर्ड कॉरपोरेशन को दूंगा, सभी निगमों को बोर्डों को देंगे। हम तो बोलते हैं सभी का बात छोड़ दीजिए आप। अभी जो उन्नीस बीस बोर्ड कॉरपोरेशन आइडेंटिफाइड उन्नीस सौ निन्यानवे के नोटिफिकेशन के अंतर्गत है, उनको पेंशन दे आप। जो आगे आपने सोच सोचना चाहेंगे आप, वो आप देते रहे, उसमें हमारा कोई ऑब्जेक्शन नहीं है।
कोई सरकार
वेट करेंगे, अभी स्टेट बॉडी की मीटिंग हम रख रहे हैं, इमीडिएट रख रहे हैं, उसके बाद हम निर्णय लेंगे।
और सभी जो मेरे ज़िले के प्रधान हैं उनसे बातचीत करके मैं उनसे बातचीत करूंगा। उसके बाद जहां जो निर्णय लिया जाएगा कि मीटिंग कहाँ होनी है, उसमें हमने क्या मैसेज रखना है वो हम रखेंगे। लेकिन मुख्यमंत्री जी का ये कहना कि आपका मामला अलग है, बिल्कुल ठीक है, हमारा मामला अलग है। एनपीएस ऑफिस से हमें कोई लेना देना नहीं है। एनपीएस 2003 में बंद हुई है और जो हमारी कॉर्पोरेट की पेंशन है 2004 में बंद हुई है और कांग्रेस सरकार ने बंद की है। नड़िनवे में भारतीय जनता पार्टी ने शुरू की थी, प्रेम कुमार धूमल जी मुख्यमंत्री थे, उनके उनकी पेंशन, उनके जो उन्होंने जो ऑर्डर किए थे उसके अनुसार लगभग 700 लोग पेंशन ले रहे हैं और एज पर गवर्नमेंट ले रहे हैं। मेरा मीडिया के माध्यम से सभी निगमों और बोर्डों के जो एचओडीज़ हैं उनसे आग्रह है कि जो उसमें डीए लगता था आप डीए नहीं लगा रहे हैं, उनको डीए भी लगाया जाए और ये मामला भी मुख्यमंत्री पर उठाया जाएगा। इसके साथ साथ जो तीसरे मांग, हमारा तीसरा जो विषय है वो है मेडिकल का। कि कुछ बोर्ड कारपोरेशनों में जो है मेडिकल की सुविधा दी जा रही है और कुछ में नहीं दी जा रही है और कुछ में जो मिल रही है उसको भी बंद कर रहे हैं। मेरा माननीय मुख्यमंत्री से आग्रह है कि अभी आप, ये बात सही है कि अभी आप बैठे नहीं है, सरकार आपकी बनी नहीं है, हम हमारा आपको पूर्ण सहयोग रहेगा जब आप सरकार बैठेगी, लेकिन हमें चाहते हैं कि हमारा पेंशन का मुद्दा आप अधिकारियों से न पूछे, इसके सारे तरीके हमारे पास हैं। जो भी उनको बाया मीडिया चाहिए होगा, कहाँ से पैसा आएगा वो भी हम बताएंगे। अधिकारी उनको बताएंगे नहीं, अधिकारी जाने का रास्ता बताते हैं, जैसे जयराम जी को बताया।
आ, कितने कर्म?